सिद्धार्थ नगर में मा काली गालापूर का स्थान लोगों के लिए आस्ता का केंद्र है हर साल नवरात्र के समय हजारों की संख्या में श्रद्धालू आकर यहां पूजा अर्चना करते हैं इस्तान का खास महरत्व है कि सच्चे मन से जो भी भक्त इस्तान पर आकर कुछ भी मा से मांगता है तो मा काली उसकी हर मुराद पूरी करती है यह बड़ा गालापूर जो है यह बहुत ही एतियासिक स्तान है माराज केशरी सिंग जी जो हमारे पूरवश थे वो गुजरात से चल कर गोंडा आये थे आज के 2000 वर्ष पूर्व और वहाँ पर उन्होंने अपना सामराज इस्तापित किया और वहाँ से चल कर फिर जो है वो यहाँ पर यहाँ आयों यहाँ उनका सामराज इस्तापित हुआ था और तभी से जो है यहाँ का इतियास है यह गालापूर मंदिर है यहाँ तमाम शर्धालू जो है नौरात्र के समय में यहां आते हैं दूर दराज से आते हैं उनकी मनों कामना की पूरती होती है हम लोग यहां के विकास के लिए भरसक प्रयास कर रहे हैं धीरे धीरे अभी boundary wall लगाने का भी यहां पर है और परेटक विबाग से भी हम लोग ने संपर के किया है यहां के विधायक जो है रागवेंदर सिंग जी वो जागरुक हैं और चाहते हैं कि यह जो हमारा यह जो गालापूर मंदिर है यह विक्सित हो हर्माने में तो इसका भरसक प्रयास हो रहा है और हम लोग देखेंगे कि इसमें जो है जिस तरह से जनता का जो डिमांड होगा जो उसी के हिसाब से उन रूप जो है हम लोग काम करेंगे और यहां की सिवा हम लोग करते रहेंगे लगभग 2000 साल पूर्व राजाराम केशरी सिंग ने साकलदी ब्रामण से महकाली जी को मंगाया था तब इस्तान पर जंगल हुआ करता था च्छ मा कड़ी तपस्या के बाद मा काली प्रकत हुई थी तब साकर्दी ब्रामन ने उन्हें इस्थान पर स्तापित किया था इस्थान पर राजा केशरी सिंग के वंशज राजा योगेंद्र प्रताप सिंग ने अपने परिवार के साथ आकर पूजा अर्चना की यहां देश के कोने कोने सो लोग आते हैं और माहा काली का रादना कर्वने महुत्यों पूरी करते हैं आज जो है स्टेट के सब्राकर राजा योगन परताप सिंग साप परवार यहां आये थे और यह दरसन दरसन कर जा रहे हैं इस अस्थान के बिकास के लिए प्रेटन में भाग द्वार बिजट भी जारी किया गया इसको प्रेटन अस्तर का दाजा दिया जाएगा हराजा जो इस स्टेट के सर्वाकार है इस अस्थान के सर्वाकार है उनके दुआरा अपने बेग्द के तुरुप से त्वाम बे उस्थाएं की गिए है 24 आज ट्रियर न्यूज को सब्स्राइब करें और रेगिलर न्यूज अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक करना मत बुदिए